हलो अब्रिवन आज मैं इंग्लिश सब्जेक्ट पढ़ाने जा रहे हूं आपको जो एससी कॉंपटिशिन में आपको हेल परेगा जैसे कि मैंने टॉपिक अच्छका सेलेक्ट किया जो वो है प्रेपोजीशन प्रेपोजीशन में आपको बता दूँ इंग्लिश का एक बहु हमें किसी भी वर्ड का मीनिंग से जाना चाहिए जैसे कि हिंदी में हम इसको क्या समझेंगे प्रेपोजीशन मतलब ऐसे वर्ड्स जो किसी भी नाउन प्रेणाउन से पहले आएं किसी भी जगह से पहले अजस्ट किया जाएं किसी भी संटेंस में और इसको अगर हम डेफि प्रेपोजिशन को, for example, हमारे पास जो प्रेपोजिशन है, वो है, first of all हमें यह पता होने चाहिए कि जो हमारे sentence में noun, pronoun, यह हम जब यूज करते हैं, इनके बिना sentence complete नहीं होता, तो जो noun, pronoun होते हैं, उनके बीच में relation find करने के लिए हमें preposition चाहिए होता है, तो noun हमें पता होने चाहिए, noun क्या होता है, हम सबने पढ़ा ही है, कि जो noun होता है, उसे क्या बोलते हैं, sangya, हिंदी में हम उसे क्या बोल सकते हैं, sangya, और एक चीज़ होती है, pronoun, यह बेसिक्स है हमारी इंग्लिश लेंग्वज के फिर्स्ट अफॉल नाउं जो हमारे संटेंस का बिलकुल बेसिक एंग्लिश लेंग्वज का रहने हम उनहें यह पहले हैं यह जगे आना अग्वल्ग क्या सकते हैं किभी पसंट यह से संधी कचिते हैं यह दो इसका पंटल पिस नां किया होगा किसी बी संग्या क्या हिए brain जैसे कि for example, मैं बताऊं, राम, शाम, यह सब किसके example हैं, किसी person के name के बारे में बात हो रही है, और जैसे कि place के बारे में बताऊं, मुंबई, डेली, etc. यह क्या होगे, किसी भी place के नाम, जो कि हम noun में consider कर सकते हैं, noun होती है, ठीक है, things, things जैसे कि, कुछ भी हो सकती है, chair, table, etc. तो इन सब के, जब हम किसी sentence में use करते हैं, इसका relation find करना होता है, में किसी भी pronoun के साथ sentence में, तब हमें prepositions की जुट पड़ती है, prepositions क्या होती हैं? जैसे हमने noun बताया है, ऐसा ही हमारे पास pronouns है, pronoun क्यों होते है? सर्व नाम, जो संग्या की जगा पर use किये जाए, ऐसे words जो संग्या की जगा, कभी हम जरूरी नहीं होता किसी sentence में हम नाम को ही ले, कभी हम यह भी कह देते हैं कि उसने यह काम किया, वह खाता है, वह वह जाता है, हम उस नाम की जगा हम यह words भी उस करते हैं, तो इसका मतलब क्या है? उसको हमने संग्या की जगे उसकी है, वो प्रनावन होगे, तो अब हम prepositions के types बताते हैं कि वो कौन से words होते हैं, जैसे की on, in, over, at, under, etc. and many more, यह examples के हैं में? प्रेपोजिशन के, किसी भी sentence में हमें prepositions कैसे करनी होती है, पर्स्ट अफॉल जब हम uses of on बताएं, क्या होगा इसमें? राम is sitting on the chair. लेट में explain, इसमें हमने simple सा example लिया है, कि राम जो है, वो chair के उपर बैठा हुआ है, जब हम किसी भी चीज का on का use कब किया जाएगा, जब हम किसी भी चीज को किसी surface पे जैसे वो पड़ा हुआ है, जैसे हमने हाथ पे marker लिया हुआ है, तो हाथ पे जैसे हमने इसको यो रख लिया मालो, तो मैं क्या कहूंगी, the marker is lying on my hand, मतलब हाथ के उपर, वो surface पे रखी हुई है कोई चीज, ऐसे ही राम क्या है, चेर के उपर बैठा हुआ है, मतलब किसी surface पे बैठा हुआ है, तो ऐसी condition में हमें on का use करना पड़ेगा, अब आगे in के बारे में use करें जब हम, जैसे कि the milk is lying in the fridge, जैसे कि हमने ये कहा कि जो दूद है, वो fridge में रखा हुआ है, फ्रिज के अंदर रखा हुआ है, जब अंदर की बात ही तो क्या हुआ, इन प्रेपोजिशन का use कि हमने, हम इनको थोड़ा सा highlight कर देंगे, ताकि आपको easily clear हो जाए, ये हमारा क्या हुआ, कि हमने जो बताना था कि in, अब इससे क्या हो रहा है, हमारा relation पता चल रहा है, किसी बीपर्सन का नेम है राम, वो बैठा हुआ है, इसी भी चेर पर, थिंक भी कै अंदर का एक्जामपल है, इंके बीच में अगर ये ओना होता तो इसका relation नहीं समझ में आता हमें, तो इसली हमने ही ओन का इसली हमने ही ओन का उसली है, सम्मोर एक्जामपल लाग अंदर, अग cat is sitting under the chair, मतलब एक cat है, वो बैठे हुई है, चेर के नीचे, अंदर हमने कभी उसकिया, जो वो चेर के नीचे बैठे हुई है, इस टम में उसकिया हमने, इस टम में उसकिया हमने, okay sir, thank you.